Hey guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि गर्भ में बेटा किस साइड हलचल करता है, किस साइड प्रेजेंट होता है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है तो आपको किस साइड फील होता है, और अगर आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया है तो वो किस साइड फील होती है। दोस्तों, दोनों ही बहुत प्यारे होते हैं। आम हमारा इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य किसी भी प्रकार का लिंग भेदभाव करना नहीं है। हम लड़का और लड़की में कोई भी भेदभाव नहीं करते, लेकिन कोई भी हो, कोई भी लेडी हो जो माँ बनने वाली हो, उसके मन में ये सवाल आता ही है कि उसका होने वाला बेबी क्या होगा, वो beta hoga ya beti होगी। तो इसका जानने का एकमात्र तरीका है स्कैन, मतलब सोनोग्राफी, अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में ये पता लग जाता है, लेकिन कोई बताता नहीं, कोई भी डॉक्टर आपको बताएगा नहीं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है या फिर बेबी गर्ल को। तो आप इस जिज्ञासा को कैसे शांत कर सकती हैं? बस ऐसे ही कुछ जो पुरानी दादी माँ नानी माँ हुआ करती थी, वो जो भी सिम्टम बताया करती थी, बस उसी से आप एक अंदाज़ा लगा सकती हैं, एक अनुमान लगा सकती हैं कि आपका होने वाला बच्चा बेटा होगा या फिर बेटी होगी। तो चलिए हम जानते हैं कि अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है तो वो कहाँ पर हलचल करता है, कब हलचल करता है। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है तो आपको पाँचवें की एंड में, जो पाँचवा महीना होता है, पाँचवें महीने के एंड में या फिर छठे महीने के स्टार्टिंग से आपको हलचल महसूस होने लगेगी। मतलब आपको ऐसा फील होगा कि आपका बच्चा मूवमेंट कर रहा है, ठीक है। वहीं अगर आपको ये जो मूवमेंट है, अगर आपको तीसरे या तीसरे महीने के बाद चौथे महीने में ही अगर आपको मूवमेंट हल्की फुल्की महसूस होने लगती है कि आपका बच्चा घूम रहा है या फिर किक कर रहा है, या फिर फील होता है कि आपका बच्चा कुछ हरकत कर रहा है अंदर, तो ऐसा माना जाता है कि होने वाली बच्ची एक प्यारी सी बेटी होगी। फिर दूसरा हम लेते हैं दोस्तों कि किस साइड फील होता है। देखिए, ऐसा माना जाता है कि अगर आपका अगर आपके गर्भ में पल रहा बच्चा एक बेटा है तो वो आपको लेफ़्ट साइड फील होगा, मतलब आपको लेफ़्ट साइड आपका जो थोड़ा सा हेवी लगेगा और राइट साइड आपका आपका थोड़ा सा लाइट लगेगा। और अगर आपको राइट साइड हेवी लगता है, हेवीनेस लगती है, तो आपका होने वाली बच्ची एक बेटी है, ऐसा माना जाता है दोस्तों। तीसरे तीसरा पॉइंट बताने से पहले मैं आप लोगों को एक बात क्लियर कर देना चाहती हूँ कि ये भी जो ये जो भी मैं सिम्टम आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, ये सब जो पुराने लोग कहा करते थे ना, दादी माँ नानी माँ, उस बेस पर बोल रही हूँ मैं। देखिए, कोई भी आ, कोई भी सिम्टम हर किसी के लिए आ, सही नहीं होता है। किसी के साथ ऐसा सच हो भी जाता है और किसी के साथ नहीं भी होता है। तो आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर मत हो जाना कि अगर ऐसा सिम्टम आपके साथ सामने है आपके साथ में दिखाई दे रहा है तो आपको भी बेटा ही होगा या फिर बेटी होगी, इससे बिल्कुल भी श्योरिटी नहीं होती है। ये सिर्फ आपकी जो मन की जो जिज्ञासा है उसे शांत करने के लिए, ठीक है। इसे आप एक गैसिंग गेम की तरह लो, एक एंटरटेनमेंट के तौर पर लो, तो ये आपके लिए अच्छा होगा, है ना। तो चलिए जानते हैं अब तीसरा पॉइंट। तो जो तीसरा है, अब इस तीसरे से हम जान सकते हैं कि आपका जो पेट है वो कैसा दिखाई देगा, आपके पेट का शेप कैसा दिखाई देगा। देखिए, अगर आपका पेट का शेप अंडाकार मतलब ओवल शेप में दिखाई दे रहा है, लंबा सा दिखाई दे रहा है, तो ऐसा माना जाता है कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है। वहीं अगर आपका जो पेट है बिल्कुल गोल है फुटबॉल की तरह, तो ऐसा माना जाता है कि आपने आपके गर्भ में पल रही बच्ची एक बेटी है। और इसके साथ ही एक और टिप है दोस्तों, अगर आपकी जो आ, अगर आपका सिर्फ पेट ही पेट बढ़ रहा है, सिर्फ पेट पर ही आपको आ, मतलब बच्चा अगर पेट में है तो ऑब्वियसली पेट ही बढ़ेगा, लेकिन आपकी फुल बॉडी में बॉडी में कहीं भी आपको पेट नहीं दिखता है, आपका जो मोटापा है कहीं भी नहीं है, सिर्फ आपका पेट ही पेट बढ़ रहा है, तो ऐसा माना जाता है कि आपका होने वाला बेबी एक लड़का होगा। वहीं अगर आपको आपके पेट के साथ साथ आपका जो पीछे का हिस्सा है जिसे हम हिप्स कहते हैं, या फिर कमर का जो हिस्सा है वो अगर चौड़ा हो रहा है, आपकी कमर चौड़ी हो रही है, तो ऐसा माना जाता है कि आप एक प्यारी सी नन्ही सी बेटी को जन्म देने वाली हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। और लड़का हो या लड़की, दोनों में प्लीज़ भेदभाव मत करना। और वीडियो पसंद आती तो वीडियो को लाइक करना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।